अपनी टेनिंग के पश्चात स्पेशल फोर्सेस कमांडो के सेलेक्शन के लिए तुम मेंसे कौन जाना चाहेगा तो एक आदमी ने हाथ उठाया और कहा साब मैं जाओंगा नाम रिक्रूट गजेंदर सिंग बिष्ट रिक्रूट की ट्रेनिंग अर्थास आप समझ लीजिए कि किसी आग के उपर रखे हुए तवे पर समय गुजारना जैसा होता है हर रिक्रूट चाहता है कि मेरा यह समय पूरा हो और गजेंदर सिंग बिष्ट ने क्या चुना कि उस तवे पर जो अपना समय पूरा करेगा उस में कूदने का उसने निर्णे लिया गजेंदर सिंग बिष्ट नाम का लोहा उस आग में कुदा पहाड जंगल तप्ती रेत वो लोहा गरम हुआ तपा पिगला धला और तेन महीने के बाद उसमें से जो व्यक्ति निकला गया तो था वो राइफल मैं गजेंदर सिंग को यह बन के निकला लेकिन एक आदत उस व्यक्ति की नहीं गई हर बात में वह यहीं कहता साब मैं जाओंगा जब भी कोई मुश्किल हो परेशानी हो कार्य दुर्गम हो कि यह नहीं होगा गजेंदर सिंग सिंपेश्ट खड़ा होता बोलता साब मैं जाओंगा उसी अंतरा आया एक मौका रेजिमेंट में पूछा गया एनसजी कमांडो में जाना है ब्लैक कैट टीम में कौन जाएगा फिर दहारा शेर सब मैं जाओंगा और वो गया एनसजी कमांडो में ब्लैक कैट टीम में उसने अपना कारे पूरा किया जो अभियान दिया गया उसे पूरा किय सफलता से और वापस आया टेन पहरा स्पेशल फोर्सेस रेजमेंट में और उसी दौरान फिर कारगिल की लड़ाई लगी वहाँ पर उसकी रेजमेंट गई उसकी टीम गई और वहाँ पर भी जब भी कोई मुश्कल चोटी काम मुश्कल असंबव हो तो एक हाथ ख़ड़ा हो होता साब मैं जाओंगा उसके बाद वो अपना कारे करते रहे उसके बाद फिर से आया रेजमेंट में फिर वही बात कि इस बाद फिर एनेसजी में जाना है वालेंटियर कौन जाएगा फिर हाथ ख़ड़ा हुआ साब मैं दुबारा जाओंगा हवलदार गजिंदर सेंग बिष्ट दुबारा एनेसजी कमांडों के लिए वापस चल पड़े इस बार लेकिन जब वह गए तो उनका विवाह हो चुका था उनके दो छोटे-छोटे बच्चे थे बड़ा प्रेम करते थे वो अपने बच्चों के साथ लेकिन वो अपनी प है क्योंकि राष्ट्र सर्वों पर ही है राष्ट्र सर्वों पर ही है स्वाव से वह बहुत निर्मल थे वह इतने निर्मल की वह सड़क पर चलते हुए जाएं और कोई उन्हें धक्का दे अब शब्द भी कहे तो वह आदमी पलटके बोलता था भाई साब माफ कर देना और अपने राष्टे चला जाता था उसको शायद या ब्रहम भी हो जाएगा कि आदमी डिर्टा तो नहीं है वो इतने सरल थे आम जिंदगी में लेकिन उसके बाद जैसे होता है सेना के हर यूनिट में एनेजी में भी वहां के जो प्रशाशनिक कारे होते हैं वो हर कमांडो ब उमभई में शत्रू ने हमला कर दिया कि सारे कमांडो वहां से एक एक करके रवाना होने लगे हर कमांडो को उन्होंने शस्त्र दिये हतियार दिये एमनीशन दिये विदा किया और सब के जाने के पश्चात इस बार उनसे किसी ने पूछा नहीं वह खुद गये अपने सीनि सब क्या बात है मैं सब हवलदार गजंदर सेंग बेश्ट सब मैं भी जाओंगा और वहां दिल्ली से जितने भी हवाई जहादों में कमांडो हुआ है उसके आखरी जहाज का आखरी सेनिक हवलदार गजंदर सेंग बेश्ट चढ़ गये उसमें यहां जब पहुँचे तो उनकी टीम नेरिमन हाउस वाले में तैनाथ थी वहां पर पहुँचे तो उसके पुराने साथ ही थे बोले अरे गजंदर तुम बुला हकेले हकेले मैं कहां छोड़ दूं मौका सिपाही के जिन्दगी में शत्रू से दोदो हाथ लेने का मौका मिल जाए भाई साथ इससे बड़ी कोई स्वर्ग नहीं कोई जन्नत नहीं उसी शंड के लिए तो हर सिपाही जीता है वो शंड हवलदार गंजंदर सेंग ब बस उसके बाद बात आई लेकिन अब जब वहां पहुंचे तो नेरीमान हाउस का जो इलाका था वो शत्रू के कारण कम और हमारी अपने कारणामों के कारण वो आपरेशन बड़ा जटिल हो गया था एक बिल्डिंग से दूसरा बिल्डिंग चिपके हुए एक जम सटे हु हो गा आतंगवादी किसी बिल्डिंग में होंगे हमें उन्हें साफ करना होगा लेकिन उन्हें आश्चेर हुआ कि वहां पर हर घली में घड़की पर हर छट पर लोग भीड़ बड़े हुए थे अब उनके लिए शत्रू का संगार करना चुनौती थी लेकिन उसे बड़ी चुनौती बन गई कि हमारा कोई अपना देशवासी घायल ना हो जाए और ये चुनौती कैसे पूरी की जाए और इस बात का पता नहीं एक तो बिल्लिंग सब बता रहे थी कि वहाँ पर अतंकवादी हैं लेकिन कमांडो जानते थे कि बाकी जगा भी हो सकते हैं वो शांत बैठे होंगे मौके के इंतजार में कि उसको खाली समझ कर कोई कमांडो आए और वो नुकसान हो जाए शत्रू का पता था कमांडो कहा है कमांडो उसको और यह नहीं पता था शत्रू कहां कहां पर है लेकिन पहला चुनाती जैसा कि मैंने कहा कि हमारे अपने सिविलियंस को महां से निकालना था तो जो नेरिमन हाउस का जो बिल्लिंग था उसके आसपास जो थे जितने बिल्डिंग उसमें बहुत सारे सिविलियन थे जो की इतना नजदी की मानलो एक खड़की से कूदे तो कोई दूसरे खड़की में चला जाए सामने यह बिल्डिंग में यहां परातंगवादी सामने वाले बिल्डिंग में जो घर है उसमें आम सिविलियन लोग दबे थे सहमे थे चुप चाप बैठे हुए डरे हुए सांस भी नहीं ले रहे थे एकदम अब फिर बात आई कि इनको निकालेगा कौन तो फिर वही बात होई हाथ खड़ा हुआ साब मैं जाओंगा और गजंदर शेंग बेश चल पड़े रात के अंधेरे में चुप चाप वहाँ पर जाते लोग डरे कुछ लोग तो दर्वाजा ना खोले अब चुनाती यह कि यह क कर सकते कुछ नहीं कड क्र सकते दर्वाजा खूलवा रहे हैं किस लोग ड्रवाजा खोल नहीं रहे마 कुछ लोग खोल रहे हैं तो किस्ट रूने लग गय और कमांडोग्स कांज ने कहा कि तुम पहले बचलो उसको बाद में बचा लेंगे खेर जो भी है किसी तरह के से सारे पार हुए उसी में से फिर एक ऐसा कमरा था जहां पर घुसने के लिए दूसरे बिल्डिनिंग से घुसने के अलावा कोई रास्ता नहीं था लेकिन वहां पर लोएकी जाली थी जो दिवार में लगी रहती है हम लोग लगाते हैं और अब य घंटे लगाए तीन घंटे धीरे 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 करके चुप चाप उन्हाने पूरी ग्रेल काटी और वहां से उन लोगों का निकाला जब उस बिल्डिंग के जिसमें आतंगवादी छुपे थे उसके चारों तरफ जितने भी लोग थे उन सबको निकालने के पस चाप नरी महनावज में गुषने का प्रयास किया कमांडोज ने एक पतला संक रासा रास्ता था और जैसे ही वह वहां गए उपर से फार आया हमारे सिपाई समझ गया दिस इस डाम किल जोन यहां पर हम जाएंगे तो मारे जाएंगे यह जाल है यहां से हम नहीं जा सकते अब नी उतरेंगे फिर पूछा गया कौन कौन जाएगा फिर हवल्दार गजिंदर सिंग बिशाब मैं जाओंगा मैं जाओंगा और उसके बाद ले जाया गया उनको हली पैट पे हली पैट पे चढ़ने के पहले एक आखिरी फोन उन्होंने कि आपनी पत्नी को विनीता जी को और क कि मैं ठीक हूं मेरे पास वक्त बहुत कम है उस वक्त तुमको लगा होगा कि शायद वो फोन करने का वक्त कम है किसको पता था कि वो अपने जीवन के वक्त की बात शायद कर रहे हैं जो भी हो हेलिकाप्टर से गये उपर से उतरे शत्रू की समझडारी कम हरमारी अपनी बेवकुफी जादा हम इस तमाशे को पूरी दुनिया को लाइव टेलीकास्ट कर रहे थे और उस पुरी दुन्या में से दुश्मन भी थे जो ये देख रहे थे कितने आदमी उतर रहे हैं, क्या हत्यार है उनके पास, क्या तयारी है, कितने बज़े उतर रहे हैं हर चीज शत्रू देख रहा था और रनिंग कमेंटरी उन आतंकवादियों को पास कर रहा था उन आतंकवादी जो शायद ठक गए थे, हार गए थे, तूट गए थे, हमारी अपनी बेवुकुफी से वो चौकन्ने हो गए, तयार हो गए, उनको पता चहां वो आने वाले हैं अब जब छट पर उतर गए, तो फिर एक सवाल, कि अब छट पर तो उतर गए, अब यहां से नीचे कौन जाएगा, फिर वही जवाब, सहाब, मैं आगे जाओंगा, और हवलदार गजेंदर शिंग बेश सबसे आगए, निकले, अपने दल का नित्रतों करते हुए, उपर स छट से पहले मंजल, सारे कमरों में घुसे, धराशाई किया, क्लीन किया, क्लियर किया, ओके सिगनल, उसके बाद, अगला कमदा, वो जब क्लीन कर रहे थे, उपर वाले कमरों में, उसमें जो धमाका हो रहा था, हम लोग उसका भी लाइव टेलिकास दुश्मन को बता रहे थे, और दुश्मन रनिंग कमेंटरी, उन आतंगवादियों को बता रहा था, कि पहला उपर वाला मंजल क्लियर हो गया है, तुम तयार हो जाओ, तो वो तयार बैठे थे, क्रॉस पोजिशन लेकर, जब कमरे में आतंगवादी थे, उसमें आतंगवादी थे, दोनों ने क् आतंगवादी थे, उसको दो तरफ धकेला, एक इस तरफ, एक सामने से, कि जो भी कमांडव आएगा, उसको दो तरफ से निशाना बनाया जाएगा, एक 90 डिग्री और एक यहां से 180 डिग्री की तरफ से, और पहला कदम, हवलदार गजंदर शिंग बेश्ट ने अपनी MP5 र हाथ यहां आथ ऐसे था, यहां गजंदर शिंग बेश्ट के गोली लगी, गजंदर शिंग बेश्ट वहें गिर गए, लेकिन उन्हेंने ललाई जारी रखी, उस एक आतंगवादी को ध्वस्त किया, और दूसरे को वहां किया, मौका दी अपने साथियों को, कि वो प्लान क कर पाएं, बाकी बाद में उसके साथ ही आए, और पहले उन्होंने गजंदर सिंग बेश्ट की शव को बाहर निकाला, और फिर करवाई करी, अतंगवादी खतम, ऑपरेशन नरिमन हाउज कम्प्लीट, लेकिन एक बार फिर, अवलदार गजंदर सिंग बेश्ट ने देखा कि यहीं कहीं यमराज घूम रहे हैं, यमराज घूम रहे हैं, हमको टास्क मिला है कि आज इन सारे सैनिकों में से एक आदमी की शहादत लेनी है, हवलदार गजंदर सिंग बेश्ट गए, यमराज के पास, बाई साब, क्या है, किसलिए आयो, मुझे एक शहीद लेना है, यम जय हैं, धन्यवाद